नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने मेरी नज़र से। Karnataka में चुनाव खत्म हो गए हैं, परंतु हम परिणाम के बारे में बात नहीं करेंगे। हम बात करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की। उन्होंने क्या सोचकर वोटर्स को कहा था कि जय बजरंगबली के नारे लगाते हुए वे वोट डालें? क्या सोच के ये बोला था? BJP पिछले 30 साल से ज्यादा समय से चुनावों में धर्म और हिंदू देवताओं के नाम का इस्तेमाल कर रही है, लेकिन उन स्टैंडर्ड से भी मोदी का बयान अनप्रेसिडेंटेडली लो था। मतदाताओं से मोदी के अपील के जवाब में एआईएमआईएम के नेता असदुद्दीन ओवैसी भी मैदान में कूद पड़े। ये कैसी सेक्युलरिज्म है? अगर मैं यहाँ खड़ा होकर आपसे 10 मई को वोट डालने के दौरान अल्लाहू अकबर कहने के लिए कहूँ तो मीडिया मेरा आलोचना करेगा, मेरा समर्थन करेगा या चुप रहेगा, जैसे वे मोदी के बयान पर रहे हैं। आपको याद होगा, मोदी ने अपना बजरंगबली वाला बयान कांग्रेस के वादे के जवाब में दिया था। कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र या मैनिफेस्टो में लिखा था, Karnataka में सत्ता में आने पर PFI और Bajrang Dal जैसे संगठनों पर प्रतिबंध या फिर बैन लगाएंगे। मोदी के अभूतपूर्व कॉल से कई अहम सवाल खड़े हो जाते हैं। Bajrang Dal क्या है? इसकी स्थापना संघ परिवार ने कब और किस उद्देश्य से की? इतने लंबे समय तक Bajrang Dal को अन्य राजनीतिक संगठनों की तरह सामान्य मानने के बाद कांग्रेस ने इसे बैन करने का प्रॉमिस या वादा क्यों किया? हाल के वर्षों में Bajrang Dal की किन गतिविधियों के कारण कांग्रेस ने इसकी इतनी आलोचना की? संघ परिवार एक बड़े बिजनेस परिवार की तरह है। परिवार के पेट्रियार्क विभिन्न व्यक्तियों का रोल तय करते हैं। संघ परिवार में RSS के नेता और कुछ महत्वपूर्ण एफिलिएटेड ऑर्गेनाइजेशन के सीनियर्स जूनियर कार्यकर्ताओं को काम सौंपते हैं। Bajrang Dal की कहानी उन्नीस सौ चौरासी से शुरू होती है। जनता पार्टी के असफल प्रयोग के बाद RSS ने अपनी पहली सफलता हासिल की थी। ये एकात्मता यज्ञ के राष्ट्रव्यापी मास मोबिलाइजेशन कार्यक्रम के पूरा होने के कारण था। पवित्र माने जाने वाली नदियों के पानी से भरे विशाल कलशों से पूरे भारत में मोटराइज जुलूसों में ले जाया गया था।
इसके तुरंत बाद राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के नेताओं ने एक नया प्रोजेक्ट शुरू किया। ये अयोध्या में बंद और प्रैक्टिकली फॉरगॉटन बाबरी मस्जिद के स्थान पर राम मंदिर का निर्माण था। ये काम विश्व हिंदू परिषद को सौंपा गया था। इसकी मदद के लिए एक नया संगठन बनाया गया। ये हिंदू युवाओं की ऊर्जा और जुनून को हार्नेस करेगा, ऐसा सोचा गया। राम जन्मभूमि आंदोलन को सफल बनाने के लिए इसे जरूरी माना गया। इस नए संगठन का नाम रखा गया bajrang dal. शुरू में वे इसे बजरंग सेना कहना चाहते थे। इस योजना को छोड़ दिया गया क्योंकि पंजाब में उग्रवाद ने सेना शब्द के उपयोग का नेगेटिव इमेज दे दिया था। RSS प्रचारक विनय कटियार को bajrang dal का पहला अध्यक्ष बनाया गया। संघ परिवार के कई अन्य कार्यकर्ताओं को संगठन में महत्वपूर्ण पदों पर नॉमिनेट किया गया, खास तौर से उत्तर प्रदेश में। राम मंदिर आंदोलन के पहले पांच सालों में 1989 तक भारत में कई जगहों पर सांप्रदायिक दंगे हुए। क्योंकि bajrang dal ज़्यादा वेल नोन नहीं था, इसकी गतिविधियों और इन दंगों में इन्वॉल्वमेंट के बारे में अधिक डिटेल्स अवेलेबल नहीं है। संघ परिवार ने 1989 को एक बड़े अवसर के रूप में देखा। राम मंदिर आंदोलन के गियर्स चेंज कर दिए गए। BJP ने हिमाचल प्रदेश के पालमपुर में एक नेशनल एग्जीक्यूटिव की बैठक में एक प्रस्ताव पास किया। इसमें पार्टी ने राम मंदिर की मांग को अपने एजेंडे का हिस्सा बनाया। Bajrang dal ने 1989 में देश भर में रामशिला यात्राएं और अयोध्या में शिलान्यास कार्यक्रम में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। रामशिला यात्राओं के दौरान कई दंगे शुरू हो गए जिनमें कई लोगों की जानें गईं। सबसे बुरा हाल भागलपुर का रहा, बिहार में। हर जगह कहानी एक ही थी। हिंसा तब शुरू होती जब यात्रा मस्जिद या एक मुस्लिम बस्ती को पार किया करती थी और भड़कीले प्रोवोकेटिव नारे लगाए जाते थे। इससे पहले bajrang dal जुलाई 1989 में खुलकर सामने आया। हिंदुस्तान में कई जगह हजार स्थानों पर बजरंग दीक्षा समारोह आयोजित किए गए। इनमें से कुछ को मैंने एक रिपोर्टर के रूप में देखा और उसके ऊपर रिपोर्ट्स लिखी थी।
बजरंग दीक्षा राम मंदिर आंदोलन के लिए युवाओं को सैनिक के रूप में सेवा करने का संकल्प दिलाने का एक नए तरह का अनुष्ठान था। ये पहली बार था जब हिंसा में विश्वास करने वाला एक संगठन अहिंसा के लिए प्रतिबद्ध भारतीय जनता पार्टी जैसे पार्टीज के साथ एक कॉमन डिमांड के लिए हाथ मिलाकर साथ चल रहे थे। Bajrang Dal काडर मुख्य रूप से लोअर मिडिल या middle middle class urban classes से थे। वे मेनली बेरोजगार थे या फिर नौकरी और प्रोफेशन से असंतुष्ट। उनके दिलों में जबरदस्त गुस्सा था और ये मुसलमानों और ईसाइयों पर नेताओं द्वारा डायरेक्ट किया जाता था। सितंबर 1990 में लाल कृष्ण आडवाणी ने सोमनाथ से अयोध्या रथ यात्रा निकाली। उस समय नरेंद्र मोदी भाजपा के गुजरात इकाई के संगठन मंत्री थे। उन्होंने जनता को मोबिलाइज करने के लिए Bajrang Dal को एनलिस्ट करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। विद्वान और लेखक ए जी नूरानी ने अपनी पुस्तक the RSS and the BJP a division of labour उसमें लिखा है कि Bajrang Dal के कार्यकर्ताओं ने केंद्रीय भूमिका निभाई थी यात्रा के दौरान और अपनी कमिटमेंट के प्रमाण के रूप में आडवाणी को अपने खून के प्याले भेंट किए करते थे। कई जगहों पर उन्होंने खून से तिलक लगाकर आडवाणी का स्वागत किया। मोदी के ऑर्गेनाइजेशनल लीडरशिप में 1991-92 में डॉक्टर मुरली मनोहर जोशी की एकता यात्रा में भी Bajrang Dal के कार्यकर्ताओं ने अहम भूमिका निभाई। इसकी भूमिका और बढ़ने लगी, लेकिन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के कार्यकाल के दौरान वे बहुत कुछ नहीं कर सके। आखिरकार उन्हें 2002 में अयोध्या में विश्व हिंदू परिषद के एक कार्यक्रम के दौरान मौका मिला। वे इतने उत्तेजित हो गए कि इसका परिणाम गोधरा कांड में हुआ। पूरे गुजरात में दंगे भड़क उठे और Bajrang Dal के सदस्य मुसलमानों पर हमलों में आगे थे। गुजरात के मुख्यमंत्री के रूप में मोदी के कार्यकाल के दौरान Bajrang Dal एक महत्वपूर्ण ताकत बना रहा। Bajrang Dal के सदस्यों को चुनाव के दौरान भारतीय जनता पार्टी के बूथ लेवल वर्कर्स के रूप में काम करने के लिए प्रशिक्षित या फिर ट्रेन किया गया था।
पत्रकार और लेखक धीरेन्द्र झा ने अपनी किताब Shadow Armies, Fringe Organisations and Soldiers of Hindutva में एक सरियल सा कहानी नैरेट किया है। उन्होंने मैंगलोर Bajrang Dal के एक नेता का नाम लिया जो एक सुरक्षा कंपनी का मालिक थे। वो कंपनी दुकानों और अन्य बिजनेसेस एस्टैब्लिशमेंट्स को सिक्योरिटी सेवाएँ प्रदान करती थी। उस कंपनी के कर्मचारी Bajrang Dal के कार्यकर्ता हुआ करते थे। वे विभिन्न दुकानों और बिजनेस में जाते थे और वहां जाकर पहले धमकी देते थे, फिर कोई और कंपनी को रिप्रेजेंट करता हुआ वहां आता था, सिक्योरिटी का प्रपोजल पेश करता था और फिर कॉन्ट्रैक्ट साइन हो जाता था। पैसे कमाने का ये एक बहुत ही इनोवेटिव तरीका है ना। इस तरह की कई घटनाएं सामने आई। Bajrang Dal के सदस्य होने का दावा करने वालों के खिलाफ इलीगल आर्म्स और वेपन्स रखने के जुर्म में पुलिस केसेस फाइल होते थे। Bajrang Dal के सदस्य ऑस्ट्रेलियन मिशनरी ग्राहम स्टेन्स और उनके दो नाबालिग बेटों की हत्या में शामिल थे। 1999 में हमले के समय पूर्व केंद्रीय मंत्री प्रताप सारंगी Bajrang Dal के उड़ीसा प्रमुख थे। विश्व हिंदू परिषद नेता आचार्य गिरिराज किशोर ने एक बार फ्रांसीसी विद्वान क्रिस्टोफ जैफरेलो से कहा था कि Bajrang Dal के सदस्यों ने बाबरी मस्जिद को नष्ट कर सके थे क्योंकि वे डिसिप्लिन थे। संघ परिवार लगातार विभिन्न धार्मिक स्थलों पर हमले कर रहा है और हर जगह Bajrang Dal के सदस्य आंदोलन में शामिल हैं, फ्रंट पोजीशन में होते हैं। Bajrang Dal पार्लियामेंट्री politics, बिजनेस और नौकरियों के लिए एक एंट्री पॉइंट बना हुआ है। Karnataka चुनाव में भाजपा के तिहत्तर सेवेंटी थ्री उम्मीदवार में से यशपाल सुवर्णा उडुपी से मैदान में थे। वे विश्व हिंदू परिषद Bajrang Dal के डिस्ट्रिक्ट ऑफिशियल थे। 2004 से भाजपा में सक्रिय थे और पार्टी के ओबीसी मोर्चा के अखिल भारतीय राष्ट्रीय महासचिव थे। सुवर्णा 2005 के एक मामले में मुख्य आरोपी थे। उन पर आरोप था कि एक मुस्लिम पिता पुत्र जोड़ी को नंगा करके परेड करवाया था। पशुओं के इलीगल व्यापार या फिर ट्रेड का आरोप था पिता और पुत्र पर। कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि कोर्ट ने यशपाल सुवर्णा को बरी कर दिया था। Bajrang Dal संघ परिवार का नया चेहरा है। यह हिंसा और आतंक की संस्कृति का जश्न मनाता है। संघ परिवार इस संस्कृति को राजनीति और उनके कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म के अभिन्न अंग के रूप में देखता है। नमस्कार।